तो आज हम डिस्कस करेंगे पीएनएस peripheral nervous system और automatic nervous system में होता क्या क्या। देखो peripheral nervous सिस्टम में हमारे पास दो टाइप की नर्व्स होती हैं, क्रेनियल नर्व्स जो ब्रेन से आती हैं और स्पाइनल नर्व्स जो कि हमारी स्पाइनल कॉर्ड से आती हैं, ठीक है। उनके फंक्शंस देखते हैं। सबसे पहले there are twelve pairs of cranial nerves, यानी कि क्रेनियल नर्व्स जो होते हैं टोटल ट्वेंटी फोर होती है, इनके ट्वेल्व पेयर्स होते हैं। स्पाइनल नर्व्स की बात करें तो there are thirty one pairs of spinal nerves, यानी कि इसके थर्टी वन पेयर्स होते हैं, टोटल कितने होंगे, सिक्सटी टू स्पाइनल नर्व्स होती है हमारे पास, ठीक है। अब इनके काम क्या क्या है या फिर किस तरीके से काम करती हैं, तो दे कम्स आउट, क्रेनियल की बात कर रहा हूँ मैं, they comes out of the brain and go to the organs in the head of region. मतलब देखो ये ब्रेन से आती हैं, ठीक है, और क्या करते हैं, and go to the organs in the head of the region, मतलब ऐसे ऑर्गन्स के पास जाती हैं जो हमारे सर के आसपास होते हैं, ठीक है, क्लियर। दूसरी बात करते हैं, they comes out of the spinal cord and go to the organs which below the head region, मतलब जो हमारे सर के नीचे नीचे वाले हिस्से हैं ये उनमें जाती हैं ज़्यादातर, ठीक है, स्पाइनल नर्व्स की बात करें तो, क्लियर। तो ये जो है ना peripheral nervous सिस्टम के दो टाइप्स है, क्रेनियल नर्व्स होते हैं एक में और दूसरा स्पाइनल नर्व्स होती हैं। क्रेनियल नर्व्स बारह, स्पाइनल नर्व पेयर बता रहा हूँ, और ये थर्टी वन पेयर्स। ये आती हैं हेड, अ, मतलब ये स्कल के रीजन से आती हैं, यानी ब्रेन से, और जा, जा, मतलब ये उसी रीजन में जाती हैं जहाँ पे हमारा हेड है, उसके आसपास के रीजन में, ठीक है। और इसकी बात करें तो ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड से आती हैं और हेड के जो नीचे नीचे वाले हिस्से हैं उनमें ज़्यादातर ये नर्व्स जाया करती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं automatic nervous सिस्टम की। दो टाइप के होते हैं, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। देखो ये होते क्या क्या हैं। सिंपैथेटिक की बात करें तो it heightens the activity of organ as per the need, मतलब जो हमारा ऑर्गन है, अगर हमारे शरीर को जरूरत है कि उसको स्पीड में कर दिया जाए, उसका रेट को बढ़ा दिया जाए, तो ये उस हिसाब से उसको खुद बढ़ाता है अपने हिसाब से, ऑटोमेटिक है तो खुद ही करेगा, सीधी बात है। एग्जाम्पल की बात करें, देखो during running there is an increased demand for oxygen. जब हम भाग रहे होते हैं तब हमारे शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड होती है, ठीक है। तो ऐसे टाइम पे क्या होता है, और ऑक्सीजन बाय द बॉडी, तो क्या होता है, this is fulfilled by increase in breathing and heart rate. यानी कि ऐसे टाइम पे ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करता है कि पहले से ही ऑक्सीजन की डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो क्या करेगा ये हमारे ब्रीदिंग रेट को बढ़ा देगा, जल्दी जल्दी सांस लेना, और हार्ट रेट को भी, ताकि जल्दी जल्दी ऑक्सीजन दोबारा से हमें मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिल पाए। ये पिछले चैप्टर में मैंने तो बताया था। तो ये हार्ट रेट यानी कि खुद ही चीज़ों को बढ़ा देता है सिंपैथेटिक, ठीक है। और इसके बिल्कुल उल्टा है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। इसमें क्या होता है, it slows down the activity of organ, जिसको हम कामिंग इफेक्ट भी कहते हैं, ठीक है। इसकी बात करें तो जैसे मान लो इस, जैसे इस समय पे हमें उतना रेट नहीं चाहिए, हमें थोड़ा स्लो में भी काम चल जाएगा। जैसे कि for example during sleeping ब्रीदिंग रेट, मतलब जो हमारा ब्रीदिंग रेट है, जब हम सो रहे होते हैं तब हमें उतनी ज़्यादा ब्रीदिंग रेट नहीं चाहिए, बहुत जल्दी जल्दी हमें सांस लेने की जरूरत नहीं है, शांति से सो रहे हैं, ठीक है। हार्ट रेट भी कम हो जाता है, ब्रीदिंग रेट भी कम हो जाता है। जो हमारे स्टमक की एक्टिविटीज़ है, देखो हम ज़्यादा खाते हैं, ठीक है, अगर कोई इंसान ज़्यादा खा रहा है ना तो उस टाइम क्या होगा, उसके जितने भी अंदर के ऑर्गन्स हैं ना वो काम करना ज़्यादा शुरू कर देंगे जल्दी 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 जल्दी। तो उसमें क्या होता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम काम आता है। लेकिन अगर किसी ने फास्ट रखा है, कम खाया है, ठीक है, तो ऐसे टाइम पे वो खुद ही काम, जब ऊपर से सामान कम आ रहा है जिसको हमें डाइजेस्ट करना है, ठीक है, तो वो खुद ही शांत हो जाएगा। तो ऐसे टाइम पे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम काम आता है, ठीक है, जो उसको स्लो कर देता है जितने भी ऑर्गन्स हैं जितने भी नीचे के, ठीक है। देखो ड्यूरिंग स्लीपिंग क्या होता है, हमारा जो ब्रीदिंग रेट है वो कम हो जाता है, और इसका फ़ायदा क्या है, इससे एनर्जी बचती है। जितना हम लोग ये स्लो काम करेंगे उतना हमारे शरीर की एनर्जी बची रहेगी, ठीक है। तो ये थे तुम्हारे चार टॉपिक, क्रेनियल नर्व्स क्या होती हैं, स्पाइनल नर्व्स क्या होती हैं, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। आज के लिए इतनी, दैट्स इट।